हेलो एवरीवन, हमने स्टार्ट किया था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में हम साइलेंट फीचर्स देख चुके हैं कॉन्स्टिट्यूशन के, और आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं द PREAMBLE, जो कि चैप्टर फोर है ऑफ एम लक्ष्मीकांत। हम एम एम लक्ष्मीकांत ही फॉलो कर रहे हैं और इसमें हम देखने वाले हैं कि प्रस्तावना में क्या-क्या प्रावधान दिए हुए हैं। जो अमेरिका का कॉन्स्टिट्यूशन या अमेरिकन संविधान आप कह सकते हैं, वहाँ का संविधान पहला ऐसा संविधान था जहाँ पर PREAMBLE जो है उसको इंसर्ट किया गया। तो बहुत सारी ऐसी कंट्रीज़ थी इंक्लूडिंग इंडिया जिसने इस प्रैक्टिस को फॉलो किया। उन्होंने भी अपने संविधान में एक PREAMBLE डाला। PREAMBLE जो टर्म है इसका मतलब होता है इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन या प्रस्तावना, और इसको हम कह सकते हैं प्रीफेस टू द कॉन्स्टिट्यूशन। इसमें समरी या एसेंस होता है, इसमें समरी होती है, सार होता है संविधान का या कॉन्स्टिट्यूशन का। एनी पालकीवाला जो कि एक एमिनेंट जूरिस्ट है, उन्होंने और एक कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट भी है, उन्होंने कहा था कि PREAMBLE कुछ नहीं बट एक आइडेंटिटी कार्ड है किसी भी संविधान का। और हमारा जो भारत के संविधान में जो प्रस्तावना दिया हुआ है या PREAMBLE है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, ये ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन से जो है उसके ऊपर बेस्ड है। और ये जो ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन कौन लेकर आए थे, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी हैं, उन्होंने ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन लेकर के आए थे। और इसको जो हमारी संविधान सभा थी, जो कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी, उन्होंने एक्सेप्ट किया था। और हमारे जो भारत का प्रस्तावना है या PREAMBLE है उसको एक बार अमेंड किया गया है और अमेंड किया गया है या उसमें एक बार संशोधन किया गया है। और उस संशोधन के अनुसार तीन नए वर्ड है या तीन नए शब्द हैं उनको जोड़ा गया था, जो है सोशलिस्ट, सेक्युलर और इंटीग्रिटी। सोशलिस्ट का मतलब होता है समाजवादी, सेक्युलर का मतलब होता है धर्मनिरपेक्ष और इंटीग्रिटी मतलब अखंड, अखंड या अखंडता। तो स्टार्ट करते हैं PREAMBLE। पहले देख लेते हैं कि PREAMBLE में एक्चुअल में क्या-क्या बातें लिखी गई थी। तो सबसे पहले देखते हैं, इसमें लिखा है हम भारत के लोग भारत को एक, मतलब हम भारत के लोग भारत को एक, एक बनाना, मतलब हमारे संविधान में पहले से ही ये बात निहित है कि हम भारत को एक बनाना चाहते हैं। हम, हमारे जो, आ, जो भारत है उसमें विविधताएँ तो है लेकिन अखंडता के साथ एकता भी है।
तो सबसे पहले जब ये प्रस्तावना बनाया गया था, जो कि जवाहरलाल नेहरू जी के ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन जो लाए थे वो उस पर बेस्ड था, तो 1976 में अमेंडमेंट या संशोधन के पहले इसमें तीन बातें कही गई थी, जो कि फर्स्ट लाइन में है। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न जिसको कहते हैं सोवेरियन, लोकतंत्रात्मक तंत्रात्मक और गणराज्य। ये तीन बातें पहले से ही थी और बाद में तीन जो वर्ड्स है या तीन जो शब्द है वो बाद में जोड़े गए, जिसमें एक था समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, सोशलिस्ट, सेक्युलर एंड इंटीग्रिटी। ये तीन वर्ड्स है वो बाद में जोड़े गए थे। तो अभी तक हमने देखा कि हम, हमारा जो संविधान है उसके प्रस्तावना में जो इनिशियल लाइन है या पहली लाइन है उसमें तीन वर्ड्स पहले से ही थे और ती, जो दो वर्ड्स हैं उसको हमने बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 से जोड़ा। हमारे जो भारतीय संविधान में जितने भी वर्ड्स दिए गए हैं उस एक एक वर्ड की अलग मतलब एक इंपॉर्टेंट मीनिंग होती है, एक उसका इंपॉर्टेंट जो है उद्देश्य है। जैसे कि देखें, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न मतलब सोवेरियन, समाजवादी मतलब सोशलिस्टिक, पंथ निरपेक्ष मतलब सेक्युलर, लोकतंत्रात्मक मतलब डेमोक्रेटिक, गणराज्य मतलब रिपब्लिक और बनाने के लिए तथा उनके समस्त नागरिकों को, मतलब प्रस्तावना में जो भी बातें कही गई है वो नागरिकों को समर्पित है। That is it is made, it is made और it is meant for the citizens of India. पहले देखिए इसमें दिया है न्याय। न्याय मतलब होता है जस्टिस, सामाजिक सोशल जस्टिस, आर्थिक इकोनॉमिक जस्टिस, राजनीतिक पॉलिटिकल जस्टिस। मतलब हमारा जो प्रस्तावना है, हमारे संविधान का जो प्रस्तावना है, तीन तरीके का जस्टिस उनके नागरिकों को या उनको सिटीजन्स को देने की बात कहता है। पहला है सोशलिस्टिक, दूसरा है इकोनॉमिक और तीसरा है पॉलिटिकल। पॉलिटिकल जस्टिस उनको मिलना चाहिए। ये सारी जो टर्म्स है मैं उसको डिटेल में आपको एक्सप्लेन करूँगी। अभी आप बस प्रस्तावना को एज it is जो उसके वर्ड है उसको बाय हार्ट रीड कीजिए, बाय हार्ट याद कर याद करिए। कुछ जो ऐसे क्वेश्चंस आते हैं हमारे एग्जामिनेशन में, अगर आपको डी पी एस पी हो गया, फंडामेंटल राइट्स हो गया या प्रियम्बल हो गया, अगर आपको अच्छी तरीके से याद है तो बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे ही सॉल्व हो जाते हैं। तो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है स्वतंत्रता या फ्रीडम। तो फ्रीडम आपको किस किस के मिलेगी? तो फ्रीडम है विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना। That is thought, expression, belief, faith and worship. Next बात जो कहते हैं वो है समता। समता मतलब होता है इक्वालिटी।
प्रतिष्ठा और अवसर की समता, मतलब status and and opportunity. Next है, वो है बंधुता या जिसको हम कहते हैं फ्रेटर्निटी। फ्रेटर्निटी फ्रेटर्निटी किस हिसाब से कि किसी की अब गरिमा को बरकरार रखते हुए राष्ट्र की एकता, unity and integrity of the nation, maintaining the dignity of individual. ठीक है, तो ये तो चार बातें हमारे जो भारत के PREAMBLE है उसमें कही गई है, वो है जस्टिस, लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी। और उन्हीं में अलग-अलग जो प्रावधान है या अलग-अलग जो बातें हैं वो कही गई हैं कि हम अपने जो भारत के नागरिक हैं उनको क्या-क्या जो सोशल और इकोनॉमिक, पॉलिटिकल जस्टिस, ऐसी बातें जो कि किसी भी इंडिविजुअल के सर्वांगीण विकास के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो सब चीज़ें हम अपने संविधान में अपने नागरिकों को प्रोवाइड करेंगे। तो यही इंट्रोडक्शन है हमारे PREAMBLE का। उसके बाद दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज 26 नवंबर 1949 को जब हमारा संविधान पूरी तरह के बन, बन करके तैयार हुआ, उसके बाद हमारी जो संविधान सभा था, संविधान सभा थी, उन्होंने इन, इसको एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत किया, अधिनियमित किया और आत्मसमर्पित किया। इसका मतलब इसका मतलब है adopt, enact and give to our self this constitution. अब इसकी ओवरऑल समरी मैं आपको english में बता देती हूँ। We, the people of India, having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic, जिसमें से sovereign democratic republic initially था और सोशलिस्टिक और जो सेक्युलर वर्ड है वो बाद में आया। वैसे ही जस्टिस, लिबर्टी, इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी, ये चार बातें जो हैं वो हमारे संविधान की जो प्रस्तावना है या PREAMBLE of constitution है वो किसको देते हैं, तो ये देते हैं सिटीजन्स ऑफ इंडिया। तो जस्टिस किसका, किस टाइप का मिलेगा, social, economic, political, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status and of opportunity and to promote among them all. Fraternity किसके भी, फ्रेटर्निटी किस लिए या बंधुता किस लिए, ताकि उससे डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल बनी रहे और unity of integrity of the nation या भारत की जो अखंडता है वो बनी रहे।
Then this last line, in our constituent assembly, हमारी संविधान सभा में twenty six November of nineteen forty nine hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution. अब देख लेते हैं हमारा जो प्रस्तावना या PREAMBLE है उसके INGREDIENTS क्या-क्या हैं। तो पहला है source of authority of the constitution. तो संविधान को अथॉरिटी कहाँ से मिलती है? तो हमारा PREAMBLE ये कहता है कि कॉन्स्टिट्यूशन अपनी अथॉरिटी कहाँ से लेता है, तो from the people of India. जैसे ही हमारा प्रस्तावना चालू होता है हम क्या कहते हैं, we the people of India, हम भारत के लोग। तो हमारे भारत को या हमारे जो संविधान, भारत का संविधान है उसको शक्ति कहाँ से प्राप्त होती है, तो from the people of India या भारत के लोगों से प्राप्त होती है। सेकंड देखते हैं nature, nature of Indian state. हमारा जो भारत देश है उसका जो है नेचर या प्रकृति कैसी होगी, तो उसकी प्रकृति होगी सम, संप्रभु होगा ये सोवेरियन। दूसरा होगा सोशलिस्ट मतलब समाजवादी। तीसरा है सेक्युलर मतलब धर्म निरपेक्ष। डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक मतलब लोकतंत्रात्मक और रिपब्लिकन मतलब गणराज्य। इसका मतलब होता है हमारी जो भारत का संविधान है उसमें जो प्रस्तावना किया गया है उसमें हम कैसे भारत की संकल्पना करते हैं या उसकी प्रकृति किस प्रकार देखते हैं, तो उसमें जो है खुद की भारत जो है अपने डिसीजन खुद ही ले सकता है। इसी को हम कहते हैं संप्रभुता। तो संप्रभुता का सिद्धांत हो गया, समाजवाद का सिद्धांत हो गया, हम वेलफेयर स्टेट या कल्याणकारी राज्य बनाने की बात कहते हैं। सेक्युलर मतलब धर्मनिरपेक्ष, सभी धर्मों का आदर होगा लेकिन हमारे जो भारत है उसका खुद का एक कोई धर्म नहीं होगा। डेमोक्रेटिक मतलब लोकतंत्रात्मक, लोगों का राज्य होगा, by the people for the people of the people, Abraham Lincoln का स्टेटमेंट था। बट डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेसी जो वर्ड है या लोकतंत्र जो वर्ड है उसकी बहुत ही इम्पोर्टेंट मीनिंग है जो कि हम आगे जाके लेक्चर्स में देखेंगे। वो for the people by the people of the people तक सीमित नहीं रह जाती है। और वैसे ही रिपब्लिक या गणराज्य होगा, क्योंकि इसी दिन हमने छब्बीस नवंबर 1949 को जब अपने संविधान को स्वीकारा था, अडॉप्ट किया था, इनेक्ट किया था, तो उसी दिन को हम रिपब्लिक डे या, या गणतंत्र दिवस के रूप में हर साल मनाते हैं 26 जनवरी को। और ये हो गया हमारे भारत के जो भी प्रस्तावना में दिए हुए प्रकृति थी या कैसा हम अपना भारत का राज्य की संकल्पना करते हैं, या हमारे जो फ्रेमर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन हैं उन्होंने हमारे भारत को किस, जो स्वप्न दृष्टा थे वो हमारे भारत को किस तरह देखना चाहते थे।
अब देखते हैं हमारे भारत का जो संविधान है उसके प्रस्तावना में भारत, जो भारतीय संविधान के क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स दिए हुए हैं। तो ऑब्जेक्टिव्स हैं justice, liberty, equality and fraternity. Justice मतलब होता है न्याय, लिबर्टी फ्रीडम या आज़ादी, इक्वालिटी का मतलब होता है समानता, फ्रेटर्निटी का मतलब होता है बंधुता। तो ऑब्जेक्टिव अगर बोला जाए तो क्या होगा? Justice, liberty, equality and fraternity. और वही प्रकृति बोलेंगे तो क्या होगा? संप्रभु, समाजवादी, धर्म निरपेक्ष, गणराज्य और लोकतंत्रात्मक, मतलब sovereign, socialist, secular, democratic republic, ये सब नेचर है। ऑब्जेक्टिव पूछेंगे तो justice, liberty, equality and fraternity. अब चौथा जो इंग्रेडिएंट है वो क्या है हमारे प्रियम्बल का, तो उसने उसमें ये दिया हुआ है कि हमारे भारत ने या हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने हमारे संविधान को कब स्वीकारा, मतलब डेट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन दी हुई है। तो ये दी हुई है 26 नवंबर 1949, date of adoption of the constitution. तो हमने देखा कि प्रियम्बल है या भारतीय संविधान का प्रस्तावना है, उसमें चार बातें जो इम्पोर्टेंट है हमको पता चलती है। पहला पता चलती है कि जो अथॉरिटी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है वो कहाँ से मिल रही है, प्रकृति क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है और डेट क्या है। Thank you.